हलो दोस्तों आप सबको मेरा यूटूब चनल में स्वागत करता हूं मैं रंजन कुमार दोस्तों मेरा चनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो तुरन सब्सक्राइब करिए सब्सक्राइब का अप्शन जरूर क्लिक करिए यहां पे सब्सक्राइब का अप्शन जरूर क्लिक करिए और उसके साथ बेल आइकन जरूर दबाएए इससे क्या फाइदा होगा बेल आइकन दबाने से जैसी में निया वीडियो अप्लेड करूंगा सबसे पहले आपको नोट प्रॉब्लेम था कुस्चन इसका पर आ रहा था मैं इसलिए सोचा कि इसका पर वीडियो बना लूँ आज देखेंगे हम लोग HSN कोड क्या है उसका अब थोड़ा डिसकर्शन करेंगे और उसका इंभास में क्या एक्सपर के लिए इनवर्स में जरूरी है अभी आपका स्कीन का पर देख सकते हैं वाट इस एचेशन कोड कोड है इसको यूटलाइज हो रहा है अभी 200 इसको यह हो रहा है अंडर इस में क्या लिए अंडर दो HSN कोड सिस्टम एप इनटो 97 डिफरेंट चैप्टर 97 डिफरेंट चैप्टर में इसको क्लासिफाइए क्या गया है HSN code consisting of six digits जो code है six digits का है six digits का है वो six digits क्या क्या define करता है ठीक है first two digits क्या define कर रहा है ना chapter उसके देखे the HSN code chapter is representing first two digits of the HSN code HSN code का first two digits क्या reference कर रहा है HSN code को represent कर रहा है third four digits क्या कर रहा है heading of the goods goods का heading representing कर रहा है and fifth and sixth क्या कर रहा है ना sub heading of the goods goods to sub heading represent कर रहा है ठीक है अभी समझ में आ गया code क्या है HSN code क्या है अभी देखेंगे उसका inverse में क्या होता है inverse में हम इमलो का जो inverse format रहता है GST का inverse format उसमें क्या क्या रहता है GST ठीक है according to GST rule in regulation all supplier of goods or service are required to issue a tax invoice mandatorily when the value of supply is over rupees 200 ठीक है tax the tax invoice issue under GST is required to contain the following information वो जो tax invoice आप इस्ट करेंगे GST का यह information वो इन्वर्स में रहना जरूरी है क्या है ना नेम रहना चाहिए एड्रेस रहना चाहिए GST आइन नमबर अप सब नमबर रहना चाहिए supplier का inverse number not exit 16 character inverse number 16 character से एक्षिड होना नहीं चाहिए ठीक है maximum 16 digit तक रहना चाहिए date of tax invoice name address and GST customer if available ठीक है उसका available होगा customer का उसका नम जिस्ट आन नमबर देंगे नहीं होगा तो छोड़ देंगे तो उसका जिस्ट आन नमबर नहीं होगा तो आप छोड़ देंगे ठीक है hsn code for goods और s a c code for service hsn code मतलब goods के लिए hsn code बनाया गया s a c है service के लिए ठीक है description of goods और service quality supply total value of supply tax value of supply rate of rate and amount of GST place of supply यह information आपका inverse में tax inverse में रहना ज़रूर है ठीक है अभी देखेंगे किन लोग का अब और यह hsn code applicable हो रहा है ठीक है hsn code क्या है ना मैंनी small business में फाइंड दी यह जो क्या है ना बहुत स्मॉल का स्मॉल यह के लिए थोड़ा बॉड़न घटाने के लिए यहां भी लिखा है to reduce यहां भी देखें लिखा है to reduce the compliance बॉड़न small business small business लोग के यह बॉड़न घटाने के लिए क्या गया ना notification निकाला गया था notification नमबर 12 2017 date of notification क्या था 28 जून 2018 में क्या गया था इन लोग के लिए available मतलब hsn code of invoice can be display as follows यह से आपको फोलो करना पड़ेगा display करना पड़ेगा किन लोग के लिए या किन लोग के लिए नहीं डिस्प्ले करना जिन लोग का यह फास्ट कंडिशन देखिए entities having less than 1.5 crore annual turnover जिन लोग का 1.5 प्रोड लेसे turnover annual turnover in the preceding financial year will not be required to display hsn code on the invoice यानी जिन लोग का यह कम है 1.5 annual year कम है उन लोग को hsn code in verse में स्वो करना requirement नहीं है ठीक है आप स्वो कर सकते है लेकिन यह लाव बल रहा है कि आप स्वो करना जरूरी नहीं है not be required ठीक है और सेकेंड पॉइंट में क्या है लाँ entities having rupees 1.5 crore to 5 crore यानी 1.5 crore से exceed होगा और अप टू 5 crore annual turnover in the preceding financial year will be required to display the first two digits first two digits of the hsn code on the inverse first two digits hsn code in verse में स्वो करना जरूरी है ठीक है next में देखेंगे third point क्या है एना entities having more than 5 crore यह था 1.5 crore से लेके 5 crore का भीच में निलो का more than 1.5 crore annual turnover in the preceding financial year will be required to display for first two digit chapter and chapter first two digit and chapter heading of the hsn code on the invoice those only entities having more than 5 crore of annual turnover would be required to display four digit hsn code on the invoice ठीक है मतलब up to five crore जो जिनलों का है तो उनलों का क्या करना पड़ेगा ना उनलों को two digit तक दिखाना पड़ेगा फास्ट टू डिजिट लेकिन जिनलों का five crore से एकसीड है उनलों को क्या करना पड़ेगा ना four digit hsn code दिखाना पड़ेगा ठीक है इन भास में यह यह आपका दिखाना के लिए देखाना के लिए जोरूरी है आपको यह नोटिवेशन आया था बारा नोटिवेशन नमबर था बारा स्लाश 2017 डेट था 28 जून 2018 ठीक है इसको लिए रिलाक्सेशन है एंटिटीज हैविंग लेस देन 1.5 लेस देन जो है और जिन लो और 1.5 से लेगे फाइब क्लोड तक तू दिखाएंगे फाइब क्लोड से एक्सीड होगा तो फो डिजिट दिखाएंगे ठीक है अब यह मैं दिखाऊंगा इन भास का फॉर्माट कैसा है क पर फॉर्माट यहां पे यहां पर यहां पर देखाऊंगे यहां पर देट इमांट भगाएंगा आपका जीसे नंबर यह बगद रहेगा आपका बिल जो है उसका gsm नंबर मोबाइल नंबर यह सब एडरेस बगरा रहे ना चाहिए जो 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 इंफरमेंशन हिसाब से है य एसे इंबस परे न चाहिए ठीके टेक्स इंबस ऐसे बनना ना जरूरी है ठीके जिन लोगा 1.5 से कम है 1.5 प्रोड से कम है वो श्रीप यह बला नहीं दिखा सकते लेकिन बाकी सब दिखाना पड़ेगा और जिन लोगा 1.5 से लेके 5 प्रोड तो खेए उन लोग को दिखाना पड़ेगा तू डिजित तक दिखाना पड़ेगा जिल्लों का फाइब क्रोड्च से एक्सीड है तो फोडिजित दिखाना पड़ेगा ठीक है अभी समझ में आ गया यह जो आपका मतलब इनफर्मेशन बील में जो रिए टेक्स इनफर्मेस्ट में ठीके अभी मैं दिखाँगा आपको को कैसा रहता है ठीक है कैसा उसका फोर्माट है आपको दिखाता हूं आप आपसका आपका स्क्रीन का पर देख सकते हैं its in code item यह है आपका सीरीयल नमबर है आप घ्रिक्रीशन है आप देखेंगे इसमें डेस्क्रीशन में आपका जो बूर्स या प्रोडॉक्ट जो यह कर रहे हैं वह आपका कौनसा केटेगोरी में आ रहा है तो उसी का अप एच एस कोड लेंगे ठीक है आप इसकीन का पर देख सकते हैं यह आपका कोड है बहुत पेज है 430 तक है सिरियल नंबर है आपका इस अब देख सकते हैं मैं इसको यह वाला जो पेज है मैं उसको पीडिये को दे दूँगा इसका लिंक जो है मैं इस वीडियो का नीचे दे दूँगा आप वहां से डाउनलोड करके आप यह सब देख सकते हैं बहुत सारा है ठीक है दोस्तों इस वीडियो आच्छा लगा जरूर लाइक करिए और करिए और आप इसका अबर कोई डाउड रहेगा फिर भी मेरे को कमेंट के पूछ सकते हैं मैं उसको रिप्लाइ देने के लिए ट्राइ करूंगा ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक नहा टपिक के साथ तब तक के लिए जहें